Hello everyone, welcome to JCC English. तो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे क्लास टेंथ इंग्लिश का एप्लीकेशन राइटिंग कैसे लिखते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Write an application to the principal requesting him to grant him leave to attend your sister wedding. मतलब कह रहा कि अपने बहन की शादी को अटेंड करना है, इसके लिए हमें छुट्टी चाहिए। ठीक है, लीव चाहिए, छुट्टी चाहिए, तो एप्लीकेशन लिखना प्रिंसिपल को। तो कैसे लिखें, ये एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं एप्लीकेशन को हम कैसे लिखेंगे। तो देखिए हाई स्कूल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है टू, और ये लाइनिंग भी देख लेनी है टू। टू के बाद में द प्रिंसिपल, ठीक है, द प्रिंसिपल, अगर प्रिंसिपल या क्लास टीचर जिसको कहा गया हो उसको लिखेंगे टू द प्रिंसिपल. फिर यहाँ पे आप स्कूल का नाम लिखेंगे, जैसे यहाँ लिख दिया गया N N public intermediate college Maharajganj. तो इस प्रकार से आप यहाँ इस रो में आप जो है अपने या किसी भी स्कूल का नाम लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पे इस तरह से। फिर जो टू की लाइन है उस लाइन में लिखेंगे सर, अगर सर है तो सर, मैडम है तो मैडम। फिर हम इस द वाली की लाइन में यहाँ से लिखेंगे most respectfully I beg to say that my sister's wedding will take place on nineteenth April twenty twenty three, so I am unable to attend the college. करा कि बहुत रिक्वेस्टफुली विनती है, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मेरी बहन की शादी जो है वह कब हो रही है, उन्नीस अप्रैल को है, और इसलिए मैं स्कूल में कॉलेज अटेंड करने में असमर्थ हूँ। तो यहाँ पे कहेंगे I therefore request you to grant me leave of absence from eighteenth April two twenty three to eleven twenty one April to twenty twenty three. इसलिए मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूँ कि मुझे अट्ठारह अप्रैल से लेकर के इक्कीस अप्रैल तक की छुट्टी जो है दें, प्रदान करें। I shall be highly obliged to your act of kindness. मैं आपके इस दयालुता के कार्य पे बहुत ही आभारी रहूँगा। फिर आपको यहाँ लिखना है डेटेड, डेट डाल देना है। फिर yours obediently X Y Z. आप बोर्ड एग्जाम में अपना नाम नहीं लिखेंगे, लेकिन आप स्कूल में दे रहे हैं तो आप अपना नाम लिखेंगे। क्लास टेंथ ए या बी इस प्रकार से आप लिखेंगे। तो एप्लीकेशन राइटिंग इस प्रकार से आप लिखेंगे। यहाँ पे आप लाइनिंग को देख लीजिएगा कि टू हमारा और सर, ठीक है, ये जो, ये जो और बाकी की जो लाइन है वह इस क्रम में रहेंगी, और बाकी जो द प्रिंसिपल और स्कूल का नाम, मोस्ट और फिर ये आई, फिर ये आई, ये आपका एक लाइन में रहेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप एप्लीकेशन राइटिंग को लिखेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आने के चांसेस है। तो अगर अभी आप तक आप नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हम high school intermediate UP board के सारे सिलेबस को यहाँ पे कवर करेंगे। मिलेंगे हम आपसे अगले एप्लीकेशन में, तब तक के लिए थैंक्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग.